नमस्ते दोस्तों, फाइरेंड सेटे टिटोरियल्स में आपका स्वागत है, आज हम पढ़ेंगे, वाट इस फाइर, एलिमेंट ऑफ फाइर, फाइर ट्रेंगल एंड फाइर हाइड्रेंट, तो चलिए शुरुआत करते हैं, वाट इस फाइर, फाइर is a chemical reaction or process that releases heat and light, मतलब फाइर एक chemical reaction या फिर प्रोसेस है, जो की heat और light को release करती है, element of fire, fuel, oxygen and heat, यहाँ तीन element होते हैं fire के, अगर इन तीन element में से एक भी element हटा दिया जाए, तो fire का लगना ना मुम्किन है, इन तीनोई element को मिला कर बनता है fire triangle, जो की मिल के उश्मा पेदा करने के बाद fire smoke बनाते हैं, यानि की अपनी साधारन बाशा में बोले, तो धुवाँ पेदा करते हैं, heat, oxygen and fuel, यह तीन element बहुत ही essential है, fire को लगने के लिए, अगर जैसा में ने बताया है, एक भी element को हटा दिया जाए, तो fire लगना ना मुम्किन है, अब इन तीनोई element को मिला के बनता है fire hydrant, sorry fire tetra hydrant, fire tetra hydrant, इसलिए बताएगा है, क्योंकि जब continuously fire चलती जाती है, चलती जाती है, तो इन तीन element से भी काम नहीं चलता है, उसके लिए एक चीज़ों लगती है chain reaction, जो continuously, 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 इन तीनों element को एक दुसरे के साथ, mix up, mixture करती जाती है, और fire जलती जाती है, जैसा कि हम यहाँ देख रहे है, heat, fuel, oxygen, and chain reaction, chain reaction अगर नहीं होगी, तो fire continuously नहीं जलेगी, कुछ समय के बाद, जैसे ही उसके अंदर fuel की मातरा, या oxygen की मातरा, या फिर heat की quantity, अगर खतम हो जाती है, तो फिर fire नहीं लगेगी, continuously अगर fire को चलना है, तो उसके लिए chain reaction बहुत important है, element of fire टेडराडर, जैसा कि आपने इधर देखा, इसका short form होता है, FOHC, fuel, oxygen, heat, and chain reaction, hopefully आपको सब को समझ में आया होगा, और thank you for watching this video, and subscribe and like जरूर कीजेगा,